हे गाइस, वेलकम है मेरे shiv pachauri यूट्यूब चैनल में। आज मैंने बनाए हैं गोलगप्पे बहुत ही सरल और आसान तरीके से, वो भी सूजी के। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने एक कटोरी सूजी लिया था, ये कब लगभग 200 ग्राम के लगभग था। उससे आधा, आधे से थोड़ा कम मैंने रिफाइंड ऑयल लिया था, इसमें डाला था। थोड़ा डाल के इसे मिक्स कर लिया है और थोड़ा पानी डाल के इसे आटे की तरह गूँथ लेंगे। गाइस इसे थोड़ा लूज ही गूँथेंगे क्योंकि सूजी है ना जो फूलती है बाद में। इसे अच्छे से गूँथ लेंगे, अच्छे से ये चिकना हो जाए। अब हम इसे ढक के रख देंगे करीब पंद्रह मिनट के लिए। ये पंद्रह मिनट बाद हमने देखा अच्छे से सेट हो चुका है ये। अब गाइस इसमें जो ज़रूरी प्रोसेस है वो करते हैं। अब इसको हम अच्छे से फेंट देंगे, अच्छे से इसकी गुथाई कर देंगे पटक पटक के, जब भी तो गोलगप्पे हमारे फूलेंगे। इसे हम अच्छे से पटक पटक के गुथाई कर देंगे, इसकी पूरी ताकत लगा देंगे। गोलगप्पे फूलने का मेन रीज़न यही होता है, अगर इसकी अच्छे से मथाई कर देंगे आप, गुथाई अच्छे से हो जाएगी तो गोलगप्पे आपके अच्छे फूलेंगे। इसमें आपने कंजूसी कर दी तो गोलगप्पे भी कंजूसी करेंगे। ये अच्छे से हमने करीब पाँच सात मिनट के लिए अच्छे इसे अच्छे से गुथाई कर ली थी हमने इसकी। और हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे, बिल्कुल छोटी छोटी, जितना आप गोलगप्पे का साइज रखो वैसे बनाए बनाएं, लोइयाँ बना लेंगे। और गाइस जो पानी वाले गोलगप्पे होते हैं उसकी भी मैं रेसिपी लेके आऊँगी। उसको पहले आटे को गूँथ के रखना पड़ता है कुछ टाइम के लिए, वो गूँथ के फिर उसको गोलगप्पे को पहले बेल के रखना पड़ता है, फिर बाद में सेकते हो। ये इनका ये है कि साथ साथ में बेलते जाओ, साथ साथ में सेकते जाओ, इनको रखना नहीं पड़ता है। उनकी हम लोइयाँ बना लेंगे अच्छी अच्छी, छोटी छोटी, लंबे आकार में थोड़ी सी, क्योंकि सूजी के गोलगप्पे लंबे ही बनते हैं गाइस। वैसे आप गोल भी बना सकते हो, लंबे ही अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने लंबा आकार दिया है इसको। लोइयाँ बना के रख लूँगी मैं और गाइस साथ में बेलती जाऊँगी और सेक दी जाऊँगी।
ये देखिए, बस दो बेलन मारेंगे, दो बेलन से सिक जाए, पलट के ऐसे डाल देंगे, बस ये सिक गए, बिल गया। ऐसे ही हम ऐसे ही सभी को बेल लेंगे। अभी दो चार बिल जाएंगे, फिर हम इसको सेकेंगे। ओनली दो बेलन मार लें, बस मारने हैं ऐसे ही, बस एक ऐसे और एक उल्टा करके ऐसे। गाइस आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर ज़रूर करना, ना अच्छी लगे तो डिसलाइक ज़रूर करना। और गाइस मेरी वीडियो में आपको कोई कमी दिख रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएं। गाइस देखिए मैंने गैस का फ्लेम हाई कर लिया है और गोलगप्पे मेरे देखिए कितने अच्छे तरीके से सिक रहे हैं, बढ़िया एकदम फूल रहे हैं सभी के सभी। गाइस इनकी खास ट्रिक क्या है ये पता है, अपने आप पलट जाते हैं, इन्हें पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये फूल जाएंगे अपने आप पलट जाए। देखो ये लाइव देखो, ये पलट गया कि नहीं पलट गया। इनको पलटने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसमें डालो ये अपने आप पलट जाती है और पीछे सिक जाए तो उन्हें आप निकाल सकते हो बस। ये देख, ये देखो अभी पलट जाएगा, ये पलटने वाला है, ये पलट गया। गाइस जितने आसानी से खाने में होता है गोलगप्पे उतना ही आसानी से बनाने में होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। लगता है कि बहुत कठिन है ये वो है, कुछ नहीं है, एकदम सरल है। आप भी बनाएं और इन्जॉय करें। दस रुपए के चार मिलते हैं गाइस मार्केट में, और ये दस रुपए में मैंने कितने बनाए हैं। दस रुपए की सूजी थी मेरी, ढाई सौ ग्राम दस रुपए की आती है, बल्कि कमी थी मेरी तो दो सौ ग्राम थी। गाइस ये पलट तो अपने आप रहे, लेकिन मुझे लग रहा है कि थोड़ा कच्चे हैं वैसे, इसलिए मैं पलट रही हूँ, लेकिन पलटने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही सभी को हम बना लेंगे। गाइस डेली मेरी वीडियो आती है साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में, आप ज़रूर देखें। दोपहर में साढ़े ग्यारह के बारह के बीच में।
चलिए ये बन के हो गया रेडी। अब हम चलते पानी की तरफ। ये मैंने तीन मिर्च ली है क्योंकि मैं पानी तीखा नहीं बनाऊँगी, मेरे घर में बच्चे भी हैं, बच्चे खाते हैं, मेरे बच्चे ज़्यादा एंजॉय करते हैं। तीन मिर्चें हैं ये तीखी वाली और हरा धनिया मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है, पीस लिया है। इसको हम डाल देंगे पानी में। ये मेरा एक डेढ़ लीटर के करीब पानी है। मैंने एक चम्मच डाला है सफ़ेद नमक, एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच भुना हुआ जीरा, जीरा भून के पीस लिया। एक चम्मच गाइस मैंने अमचूर पाउडर लिया है। आ, मेरे पास आ, पानी पूरी मसाला नहीं था इसलिए मैंने एक चम्मच एक चम्मच अमचूर पाउडर लिया है मैंने इसलिए, और एक चम्मच चाट मसा, मसाला लिया है। गाइस अमचूर पाउडर ना वो पानी पूरी मसाला नहीं हो आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको खटाई को डाल सकते हैं अमचूर पाउडर को। और आधा चम्मच मैंने लिए लाल मिर्च, आप एक चम्मच भी डाल सकते हो, ज़्यादा तीखा खाते हो तो। हम ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं इसलिए मैंने आधे चम्मच डाला है। और आधा चम्मच आप इसमें हींग डालें। और एक मैंने लिया है नींबू, एक नींबू डाला है मैंने इसमें। गाइस मैंने ये चलनी से ये जो धनिए के पत्ते मैंने जो बड़े बड़े दिख रहे थे मैंने उसको निकाल लिया है। अब डालेंगे हम इसमें बूंदी, इसको घुमा देंगे अच्छे से। पानी बन के हमारा हो गया एकदम रेडी। गाइस इस मेथड मेथड से आप भी बनाएं, बहुत अच्छा बनेगा, एक बार ज़रूर ट्राई करें। थोड़ी सी बूंदी मैं ऊपर से और डालूंगी इसमें। आप भी बनाएं गोलगप्पे घर पे, एंजॉय करें। एकदम सरल और आसान तरीका है इसको बनाने का। ये देखिए कितना शानदार है ना, बाजार जैसा। गाइस चलिए अब हम बनाते हैं इसका जो फीलिंग होती है ना गोलगप्पे के अंदर की आलू, वो बनाते हैं। ये मैंने लिए चार पांच आलू, इनको बॉईल करके रख लिया था मैंने पहले ही छील के। अब मैं डालूंगी इसमें काला नमक आधा चम्मच, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ी सी बूंदी बस, और आधी चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है इसमें, और कुछ नहीं डालेंगे इसमें। ये हमारा रगड़ा बन के हो चुका है ready. Thank you for watching.